राधे कृष्णा फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल Divine Drishti में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। फ्रेंड्स, आपने वो कहावत तो सुनी होगी, तू डाल डाल मैं पात पात। मतलब कि कोई भी उछाल ले रहा है, आगे बढ़ रहा है, डाल से डाल पर कूदता चला जा रहा है, परंतु कोई दूसरा कोई जो उससे ज़्यादा तेज़ है वो पत्ते पत्ते पर अपना निशान छोड़ता चला जा रहा है। कुछ ऐसी ही बात हम में और ईश्वर के बीच में है। आज मैं आपको यही बताने आई हूँ कि दोस्तों, हम लोगों को हमेशा ये बात याद रखनी चाहिए, हम डाल डाल तो ईश्वर पात पात। इसके पहले कि मैं आपको इस बारे में एक छोटी सी कहानी सुनाकर अपनी बात को पेश करूँ, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का पता लग जाए। फ्रेंड्स, इसको अंत तक देखिएगा, जिससे कि आप लोगों को मेरी कहानी का मतलब समझ में आ जाए। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको एक कहानी से ये बताना चाह रही हूँ। एक बार की बात, जैसे कि बसेस जाती ना, ट्रैवलिंग एजेंसी की बसेस टूर्स पे, तो एक बार एक बस यात्रियों को लेकर वैष्णो देवी जा रही थी और उसमें सभी तरीके के यात्री थे, बच्चे, बूढ़े, जवान, लेडीज़ और कुछ जो आस्तिक थे, कुछ जो नास्तिक, सब हर तरीके के उसके अंदर बैठे हुए थे लोग। बस चली, दिल्ली से जा रही थी बस, और दिल्ली से वो बस जाते जा जब वो दिल बस जम्मू पहुंची तो वहाँ उसको पहाड़ी रास्ता तय करना था। जैसे ही पहाड़ी रास्ते पर वो बस जाने लगी तो बारिश शुरू हो गई और अच्छी धुआंधार तेज़ बारिश। और पहाड़ी रास्ता तो आपको पता ही है, एक तो चढ़ाई होती है, आपको ऊपर चढ़ना होता है, दूसरा वो थोड़ा गोल गोल बना होता है जिससे कि चढ़ने में आसानी रहे। अब जो यात्री उसमें बैठे थे सब डर गए। उन्होंने कहा कि सबने भगवान का नाम लेना शुरू कर दिया। कोई बोलने लगा जय माता की, कोई बोलने लगा राम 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 राम, कोई बोला कृष्ण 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 कृष्ण। इस तरीके से सबने नाम लेना शुरू कर दिया और जपते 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 उनका थोड़ा रास्ता कट गया। जब उन्होंने थोड़ा रास्ता क्रॉस कर लिया तो उस थोड़ी देर के बाद में बारिश बंद हो गई। तो ड्राइवर ने सब लोगों से कहा, अब सब लोग आराम से बैठ जाइए, बारिश बंद हो चुकी है। तो ठीक है, सब लोग आराम से बैठ गए, सबने जपना बंद कर दिया। किसी ने कहा अच्छा चलो ऐसे करो, आप है ना गाने लगा दो। किसी ने कहा नहीं, आप है ना मूवी लगा दो। तो जो भक्तगण थे, थोड़े से भक्तगण भी तो बैठे हुए थे, उन्होंने कहा क्या गाना मूवी की बात कर रहे हो, माता के भजन लगाओ। तो एक ने किसी ने कहा तुम माता के भक्त होंगे, हम तो शिव जी के भक्त हैं, हम पिताजी की भक्ति करते हैं। मजाक में बात थोड़ी चली गई। तो इस तरीके से करके फिर उन्होंने आपस में बातचीत करनी सब कुछ शुरू कर दिया, भजन वजन सब एक तरफ रह गए। अब बस तो चलती जा रही थी, बस आगे चली थोड़ी सी और आगे गई जब बस, तो <clears throat> आगे जाकर उसने देखा कि जब एक मोड़ आया, मोड़ से जैसे ही बस आगे मुड़ी और आगे जाकर एक दलदल था, उस दलदल में उस बस का टायर फंस गया। जैसे ही टायर फंसा, सब लोगों की बोलती बंद, सब डर गए। अब ये कौन सी आफत आ गई, क्या करें क्या ना करें। फिर सबने भजन पूजन सब शुरू कर दिया और वो भजन करते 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 वो लोग नीचे उतरे और सब लोगों ने मिलकर बस को धक्का लगाया, जोर से बोलो जय माता की, और वो टायर निकल गया। उसके बाद में वो सब लोग उस बस में बैठे और ईश्वर को जपते जपते वो लोग वैष्णो देवी कटरा पहुँचे और फिर वहाँ से तो पैदल रास्ता तय करना होता है। इस तरीके से उन्होंने पैदल रास्ता तय किया। फ्रेंड्स, इससे एक बात समझ में आई ना, भगवान कहते हैं कि तुम्हें ज़रूरत पड़ती है तो मुझे जपते हो, और जब तुम्हें मेरी ज़रूरत नहीं होती है तो मुझे जपते नहीं हो। तो ये कौन सा तुम्हारा तरीका हुआ? तो इसलिए जैसे ही उन्होंने जपना बंद किया, भगवान ने एक और आ, उनके सामने समस्या रख दी जिससे कि वो ईश्वर को जपना शुरू कर दें। तो फ्रेंड्स, इस बात से एक बात का पता लगता है कि हम डाल डाल तो ईश्वर पात पात। और यही बात नहीं है, मैं आपको एक और वाकया सुनाती हूँ। एक बार की बात है, एक आदमी था, गरीब तो नहीं था, पर उस दिन उसके पास खाने के लिए पैसे नहीं थे। तो वो ईश्वर से प्रार्थना कर रहा था, हे भगवान, उन बहुत पुरानी बात है, उस समय एक रुपये में एक थाली आ जाया करती थी। उसने कहा, हे भगवान मुझे कहीं से एक रुपया दिलवा दे, मैं खाना खा लूँगा। फिर पता नहीं उसके क्या मन में आया, उसने कहा, हे भगवान मुझे दो रुपये दिलवा दे, एक तुझे चढ़ा दूंगा, एक मैं खा लूँगा। जैसे ही उसने ये सोचा, उसका पैर नीचे टकराया और मिट्टी उखड़ी, और मिट्टी उखड़ने के साथ साथ दो चांदी के सिक्के निकल आए। और वो उसने सिक्के लाए लिए हाथ में और ऐसे उछाल उछाल के देखने लगा। तो उसने देखा एक एक सिक्का हाँ ठीक है, खरे चांदी का है। उसने वो सिक्का उठाया, अपनी पॉकेट में रख लिया। अब वो दूसरे सिक्के को साफ कर कर के, साफ कर कर के देखने की कोशिश करने लगा कि ये सिक्का भी खरा है कि नहीं। और सोचते सोचते उसके मन में खोट आनी शुरू हो गई। उनने सोचा यदि ये सिक्का भी खरा निकला तो मैं इसको भी रख लूँगा, ठीक है ना, भगवान को फिर कभी और चढ़ा दूंगा। ऐसे सोचते सोचते उसने सिक्का उछाला <laughs> और सामने एक नाला था, वो सिक्का उसमें जाके गिर गया। <laughs> देखा दोस्तों, तू डाल डाल मैं पात पात। उसने कहा हाँ भगवान मुझे सब समझ में आ गया है, मेरे मन में खोट आने लगी कि मैं आपको नहीं चढ़ाऊंगा तो आपने इस तरीके से अपना सिक्का ले लिया। तो दोस्तों मैं आपसे यही कहना चाहती हूँ, जब भी ईश्वर की भक्ति करें तो पूर्ण मन से कीजिए। उस भक्ति में आपके कोई भी खोट नहीं होना चाहिए। उस भक्ति में आपके ये नहीं होना चाहिए कि आपको ज़रूरत है तो मंदिर में गए घंटा बजा दिया और जब ज़रूरत नहीं है तो भूल गए भगवान को। अपना एक नियम कानून बना के रखिए और उसी नियम कानून के हिसाब से चलिए। आशा करती हूँ मेरे इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ तो सहायता ज़रूर मिली ही होगी। Radhe Krishna friends, see you soon.